नमस्कार साथियो, यूटूब के नवजागरती चैनल में आपका स्वागत है, अवनेंदन है, महानलेखक, बिचारक, स्री स्वेत मॉर्डन की पुस्तक, अपने आपको पहंचानिये से महत्व कांछा की बारी में बता रहा था, पिछली वीडियो अगर आपने नहीं देखी ह तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मैंने दे दिया है, आप वहां से क्लिक करके उसे देख सकते हैं, फिलाल मैं आगे की बात करता हूँ, स्वेत मॉर्डन जी आगे बताते हैं, अपने संकल्प पर आरूड रहने का प्रण कर लेते हैं, तो उन गलत सुझावों क आप पर दुस्प्रवाव नहीं हो सकता है, इसके उलट यदि आप गलत सुझावों का ध्यान में रखते हैं, ध्यान से सुनते हैं, और विसंगतियों को स्विकार करने के लिए तयार रहते हैं, अपने मन को चलाएमान रखते हैं, दूसरों के कहने पर अपना उद्देश छोड़ने को तयार हो जाते हैं, तो आप अपने जीवन का स्वैमनास कर लेते हैं, गलत सुझावों को सुनने वाला, इस तरह के सुझावों को प्रोचसाहित देने वाला, इन सुझावों का स्वागत करने वाला, और इने सुनने में मज़ा लेने वाला व्यक्ति अवश्य ही मार्ग भटक जाता है अरस्तु ने एक बार अपने एक मित्र से कहा था कि मेरे दोस्त साहस करें तो कोई ब्यक्ति, निश्चे और परिश्रम से किसी तारे तक भी पैदल चल कर पहुँचने की संभावना रखता है उसने जवाब दिया हां पर वे लोग कभी अपने लक्ष तक नहीं पहुँचते जो गोंगों के दल दल में ही परिछण करते हैं यदि हम चाहें तो अपने ओदेश्य को मन ही मन बार बार तोहराते हुए लगातार उस मकसद की पूर्ती का संकल्प करते हुए अपने मार्क पर बढ़ते रह सकते हैं और धीरे धीरे उस मकसद के लिए कारि करना हमारा सभाव बन सकता है वे हमारी शक्ती में ब्रती करता है वे स्वास कारि सिद्धी का जनक है इससे योगता को बल मिलता है वे दुगनी हो जाती है मानसिक ताक्तों को सहारा मिलता है वे मजबूत हो जाती है ताकत विक्सित हो जाती है वे चारों को तिब्रता केवल धारण से मिलती है उनमें इस्थिरता केवल द्रण निश्चे से आती है उनमें सकती पूरे विस्वास से मिलती है यद ये गुण कमजूर हैं तो तुम्हारे विचार कमजूर होंगे और तुम्हारा कार बियर्थ जाएगा कई व्यक्ति सुद्रन गंभीर धारणा बनाकर और रख ही नहीं पाते हैं वे सब तरे से बिलकुल सतह पर रहते हैं और हर एक सुझाउ से परवर्थित हो सकते हैं दुन्गा गए तो गंगा राम, जम्ना गए तो जम्ना दास बन गए यद भी किसी मार्ग के अनुसरण करने का निश्चे करते हैं तो उनका निश्चे इतना उथला बस अधी ही होता है सदा अपने बिरोधियों अथवर लोगों की दया पर निर्वर रहते हैं जो उनसे सहमत नहीं होते हैं पहले बिगन के आते ही हत्यार राल देते हैं, घुटने टेक देते हैं, ऐसे ब्यक्ति जल्दी जल्दी अपने निर्णें बदलते रहते हैं, उन पर विश्वास नहीं किया जा सकता, उनमें फैसला करने की ताकत नहीं होती, उनका कोई भी निश्चे बायोजना योगात्मक नहीं होती, बस्तुत है द्रण संकल्प की ताकत को पहचान लें और यह समझ लें कि जो हम बनना चाहते हैं, बन सकते हैं, जिसके लिए हम प्रयत्न करेंगे, उसे वेक कर सकते हैं, तो इससे उनके संपून जीवन में महान करांती हो जाएगी, हम अपने अधिकतर दोशों और कश्टों से बच जाएगे, और जीवन की उन उचाईयों पर पहुच जाएगे, जिनका हम एकांत में बैठ कर सपना देखते हैं, सदा हम इच्छा सकती के विशय पर ही चर्चा करते रहते हैं, यह जब क्रिया रूप में आती है, तो द्रण निश्चे सकती का ही रूप अंतर होती है, इच्छा किसी काम को करने का द्रण निश्चे तथा किसी काम को करने की अपनी योगिता की पिशय में द्रण निश्चे, एक ही बात यह है कि हम जोके नहीं